अपसे कुछ देर बाद दिली के मुख्यमंत्री अर्वीन केजरिवाल आम आदमी पार्टी के गुजरात के CM चहरे का एलान करने जारे इस वक्त हमारे साथ आम आदमी पार्टी के नेता इसुदान गड़वी है उनी से बात करते हैं इस रण भाई माना जा रहा है आपका नाम अर्वीन केजरिवाल एलान करने जारे गुजरात के मुख्यमंत्री के चहरे के तौर पर क्या कहेंगे देखो वो तो गुजरात की जनता तई करेगी और हिंदुस्तान की पार्टी है और अर्वीन जी एक ऐसे नेता है जो कि जनता को पूछ कर मुख्यमंत्री का चहरा तई करते हैं और कोई भी सर्वे में आया मतलब कि हमेरे पार्टी में नहीं होगा पार्टी से बाहर होगा सामाजी का आगेवान होगा तो भी हम उसको लेकर पार्टी में लाने की कोसिस करेंगे मतलब सहाब है कि गुजरात की जंता का भला होना चाही गुजरात क्या हिए प्रतिस्टा इंपर्टेट नहीं है हम तो सब छोड़कर आए गुजरात की जंता खेली ब्स उसके काम होने चाहिए बहुत बड़ी चैलेंज होगी अगर आपका नाम एलान होता है तो जरिंद्र भाई बुपेंद्र भाई इन सब के सामने आप कैसे मतलब गुजरात की जनता को आप कैसे भरोसा दिलाएंगे कि नहीं इसुदान गड़वी है जो गुजरात का मुख्यमंत्री अच्छा बन सकता है मैंने का कि मैं तो कोई बनने के लिए नहीं आया हूँ मैं तो सब कुछ अपने त्याग करके आया हूँ छोड़ कर आया हूँ मुझे तो गुजरात की जनता का भला होना चाहिए जो भी नाम आएगा इसुदान गड़वी उसके साथ है दिल से तहे दिल से और हमेरी एकी सक्सिडल कह रहें कि 52 जो ओबीसी वोट है गुजरात में उसी के लिए ये ओबीसी कार जो आमादमी पार्टी खिलने जा रही है नहीं ऐसा कुछ नहीं है आमादमी पार्टी तो जब आमादमी पार्टी के एंट्री होती है तब कास्ट गनाती जाती धर्म किछे दूड़ जाते सिर्फ काम की राजनेती चलती है अब मुझे बताओ अच्री सिठसा किसको नहीं चाइए अच्छे स्वास्ति लिक लिए और वह गारीब वन्चित सोसित अबीना पेपर लिए, एक्जाम किसको निए चाहिए, सरकारी नोकरिय किसको निए चाहिए, करबशन, खत्म किसको निए चाहिए, तो यह सब मुद्धे रहेंगे और उसी मुद्धा पे गुजरात की जनताताय करेंगे। तो इस उदान गडवी ने कहा कि आम आदमी पार्टी द्वारा जो भी जिसका भी नाम का एलान होगा वो उसको सपोर्ट करेंगे लेकिन अब ही वो अपने परिवार का असीरवाद लेकर रवाना हुए और लगबद लगबद तय हो चुका है गुजरात में जो सर्वे किया थ उसमें से 48% लोगों ने कहा है कि इस उदान गडवी आम आदमी पार्टी से मुक्यमंत्री का चेहरा बन सकते है अम्रबाद से कैमरा पसंट जेपी के साथ इतनी प्लानी जिन लिया